Hello everyone, welcome back to my channel. तो जैसे हम लोग plant Nutrients के बारे में पढ़ रहे थे लास्ट वीडियो में, तो आज हम लोग पढ़ेंगे deficiency symptoms के बारे में। इसमें हम लोग डिफरेंट डिफरेंट Nutrients को कवर करेंगे। जैसे इस वीडियो में हम लोग nitrogen के बारे में पढ़ेंगे और उसके बाद वाले वीडियोस में हम लोग बाकी के जो न्यूट्रिएंट्स बचेंगे उन्हें कवर करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो अगर सबसे पहले हम लोग बात करें deficiency symptoms की, तो हम लोग इसे एक फ्लो चार्ट के हेल्प से समझने की कोशिश करते हैं कि हम लोग कैसे याद रखेंगे कि कौन-कौन से न्यूट्रिएंट्स जो है वो कौन-कौन से लीव्स पर आते हैं। जैसे ये हमने लिखा हुआ है कि जैसे सपोज़ ये deficiency symptoms की बात कर रहे हैं तो हम लोग इसे चार पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, ठीक है। क्या-क्या लिखेंगे, एक तो हम लोग कैटेगरी लेते हैं ओल्ड लीव्स की, ठीक है, एक कैटेगरी लेते हैं न्यू लीव्स की, और एक कैटेगरी लेते हैं मिडल की, और लास्ट वाली लेते हैं जो टर्मिनल बर्ड्स होती हैं, ठीक है। तो इसमें क्या करेंगे हम लोग, देखेंगे कि जो ओल्ड लीव्स होते हैं तो कौन-कौन से न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो मोस्टली ओल्ड लीव्स पर उनकी डेफिशिएंसी आती है। तो कौन से होते हैं, nitrogen होता है, फॉस्फोरस होता है, पोटेशियम होता है, मैग्नीशियम होता है और मोलिब्डेनम होते हैं, ठीक है। तो ये सारे न्यूट्रिएंट्स हैं जो सिर्फ ओल्डर लीव्स पे ही मोस्टली इनकी डेफिशिएंसी शो होती है। और अगर न्यू की बात करें, न्यू लीव्स पे किस किस की डेफिशिएंसी शो होती है, तो वो सल्फ़र की, आयरन की, मैग्नीज की और कॉपर की, ठीक है। ये सारे न्यूट्रिएंट्स हैं जिनकी डेफिशिएंसी सिर्फ न्यू लीव्स पर ही शो होती है। उसी तरीके से मिडल की बात करें तो मिडल लीव्स पे किसकी डेफिशिएंसी ज़्यादा शो होती है, तो वो जिंक की डेफिशिएंसी शो होती है। जैसे सपोज़ ये एक प्लांट है, ठीक है, तो जो ये वाले लीव्स होंगे यहाँ पे जो मोस्टली डेफिशिएंसी शो होगी वो जिंक की होगी, ठीक है। और जो ये न्यू वाले लीव्स हैं, जो यहाँ पे लीव्स होंगे वो न्यू लीव्स होंगे तो यहाँ पे इन सब न्यूट्रिएंट्स की डेफिशिएंसी शो होगी, और जो ये ओल्डर लीव्स होंगे इन पे जो डेफिशिएंसी शो होगी वो इन न्यूट्रिएंट्स की डेफिशिएंसी शो होगी। तो जो न्यूट्रिएंट्स की, जिन न्यूट्रिएंट्स की टर्मिनल बर्ड्स पे डेफिशिएंसी शो होती है वो कौन-कौन से होते हैं, वो होते हैं कैल्शियम और बोरन। तो ये हमें याद रखना है कि ओल्ड लीव्स पे कौन-कौन सी डेफिशिएंसी आती है, किन किन न्यूट्रिएंट्स की, न्यू लीव्स पे किन न्यूट्रिएंट्स की डेफिशिएंसी शो होती है, मिडिल लीव्स पे किसकी डेफिशिएंसी शो होती है और टर्मिनल बर्ड्स पे कौन से न्यूट्रिएंट की डेफिशिएंसी शो होती है, ये हमें याद रखना है। अब हम लोग नेक्स्ट अगर बात करें, नेक्स्ट क्या है, तो नेक्स्ट हम लोग पहले सबसे पहले बात करते हैं nitrogen की। आज की वीडियो में हम लोग nitrogen को कवर करेंगे और इसके बाद हम लोग बाकी न्यूट्रिएंट्स को कवर करेंगे। तो nitrogen क्या है, nitrogen जो है ये एक सबसे इम्पॉर्टेंट nutrient हम लोग कह सकते हैं। अगर हम लोग nitrogen की बात करें तो मोस्टली क्या होता है कि जो प्लांट होता है वो nitrogen को दो फॉर्म में लेता है, या तो नाइट्रेट की फॉर्म में लेता है या प्लांट जो है nitrogen को अमोनियम की फॉर्म में लेता है, ठीक है। ये एक जनरल फॉर्म्स है nitrogen की जिसे प्लांट जो है nitrogen को इस तरीके से लेता है। अब अगर हम लोग बात करें तो जनरली जो मोस्टली प्लांट्स होते हैं ना वो nitrogen को किस फॉर्म में लेते हैं, नाइट्रेट की ही फॉर्म में लेते हैं, ठीक है।
बट कौन कौन से वो प्लांट्स होते हैं या क्रॉप्स होती हैं जो nitrogen को अमोनियम की फॉर्म में लेती हैं, ठीक है। तो अमोनियम की फॉर्म में लेने वाली जो क्रॉप्स होती है वो कौन कौन सी होती है, वो पैडी होती है, ठीक है। उसके बाद शुगर केन भी nitrogen को अमोनियम की फॉर्म में लेता है। और, और कौन से क्रॉप लेती है, ये दो ही क्रॉप्स है, पोटैटो एक होती है, ठीक है, पोटैटो भी जो है ये nitrogen को अमोनियम की फॉर्म में लेती है। तो हमें ये पॉइंट याद रखना है कि मोस्टली जो प्लांट्स होते हैं वो तो नाइट्रो नाइट्रेट की फॉर्म में ही nitrogen को लेते हैं, बट ये जो स्पेसिफिकली ये जो तीन क्रॉप्स हैं ये ही सिर्फ जो nitrogen है इसे अमोनियम की फॉर्म में लेती हैं, ठीक है। ये पॉइंट हमें याद रखना है। तो जो प्लांट्स अमोनियम nitrogen को अमोनियम की फॉर्म में लेते हैं तो उन प्लांट्स को हम लोग क्या कहते हैं, उन प्लांट्स को हम लोग कहते हैं अमो एमिनोफिलिक प्लांट्स, ठीक है, एमिनोफिलिक प्लांट्स कहते हैं। किसे कहते हैं एमिनोफिलिक प्लांट्स? जो प्लांट्स जो है वो nitrogen को अमोनियम की फॉर्म में अपटेक करते हैं, ठीक है। यानी कि हमने जैसे बात की कौन कौन से थे वो, शुगर केन, पैडी और पोटैटो, ठीक है, इन्हें कहते हैं एमिनोफिलिक प्लांट्स। अब हम लोग अगर आगे बात करें फंक्शंस की, तो फंक्शंस क्या होते हैं, ठीक है, यहाँ पे यही बात हमने लिखी हुई कि plant took nitrogen in the form of nitrate और अमोनियम, ठीक है। अब हम लोग अगर फंक्शन की बात करें तो फंक्शन क्या है nitrogen के, तो जो सबसे पहला फंक्शन है वो ये है कि जो क्लोरोफिल प्रोफाइरिन रिंग होती है उसकी फॉर्मेशन के लिए nitrogen जो है वो हेल्पफुल होती है। तो जो nitrogen होती है ये किसके लिए हेल्पफुल होती है, इसका फंक्शन क्या है, तो सबसे पहले ये जो है क्लोरोफिल प्रोफाइरिन रिंग की जो फॉर्मेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है, है ना। इस तरीके की रिंग होती है क्लोरोफिल में, पिगमेंट में, ये इस तरीके की जो रिंग होती है इसकी फॉर्मेशन में जो है ये nitrogen हेल्पफुल होती है, है ना। यहाँ पे nitrogen है ना, तो इसीलिए यहाँ पे nitrogen जो है वो रिस्पॉन्सिबल होती है इसकी फॉर्मेशन के लिए। अब अगर हम लोग आगे बात करें तो नेक्स्ट इसका फंक्शन क्या है कि ये आ, ये जो है प्रमोट करती है वेजिटेटिव ग्रोथ को, ठीक है। यहाँ पे स्पेलिंग थोड़ी सी मिस्टेक हो गई, यहाँ पे प्रमोट होगा, तो जो ये प्रमोट करती है वेजिटेटिव ग्रोथ को, प्लांट की जो भी वेजिटेटिव ग्रोथ होती है वहाँ पे जो है nitrogen जो रिस्पॉन्सिबल होती है उसकी ग्रोथ के लिए। और नेक्स्ट क्या है कि ये एक्ट करती है एज ए क्वालिटी nutrient. ये पॉइंट हमें याद रखना इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जो भी फॉडर क्रॉप्स होती हैं, है ना, जैसे फॉडर क्रॉप्स होती है या फिर कोई भी अगर लीफी वेजिटेबल होता है, ठीक है, लीफी वेजिटेबल कोई भी क्रॉप होती है, फॉडर क्रॉप या फिर लीफी वेजिटेबल, तो इसमें क्या होता है कि जो क्वालिटी nutrient होता है वो nitrogen होता है, यानी कि इसकी जो क्वालिटी मेंटेन होती है इनकी वो nitrogen के द्वारा ही मेंटेन की जाती है, ठीक है। अब नेक्स्ट पॉइंट अगर हम देखें, it decide the protein content. Protein content mostly जो सीरियल क्रॉप्स होती है ना, जैसे कि सीरियल क्रॉप्स जैसे वीट और राइस कुछ भी जो ग्रामिनी फैमिली वाली होती है, वो जो सीरियल क्रॉप्स होती है ना, उनमें जो प्रोटीन कंटेंट होता है वो भी कौन डिसाइड करता है, वो nitrogen ही डिसाइड करता है, ठीक है। तो जितनी nitrogen की डेफिशिएंसी होगी तो उन इन क्रॉप्स में प्रोटीन की जो मात्रा है वो भी कम हो जाएगी। अगर डेफिशिएं अगर nitrogen जो है वो अप्रोप्रिएट अमाउंट में होगा तो जो प्रोटीन कंटेंट होगा सीरियल क्रॉप्स में वो भी जो है वो अप्रोप्रिएट होगा, ठीक है। तो नेक्स्ट हम लोग देखते हैं डेफिशिएंसी सिम्टम्स की अगर nitrogen की डेफिशिएंसी आ जाए प्लांट के ऊपर तो वो हम लोग उसे कैसे देखते हैं, वो डेफिशिएंसी कैसे पता चलती है कि अब इसके ऊपर डेफिशिएंसी है। तो जैसे हमने फर्स्ट स्लाइड में पढ़ा था कि सबसे पहले तो जो डेफिशिएंसी इसकी होती है ये ओल्ड लीव्स पे सबसे पहले आती है, ठीक है। तो ये हमें पॉइंट पता चला। और दूसरा क्या हो गया कि ओल्ड लीव्स के ऊपर क्या होगा, ओल्ड लीव्स पे या तो येलोइंग हो जाएंगे, मतलब येलो कलर के होना शुरू हो जाएंगे ओल्ड लीव्स, या फिर क्लोरोसिस होगी उनके ऊपर, ठीक है। ये दो कंडीशंस है कि ओल्ड लीव्स पे क्लोरोसिस या येलोइंग होना उनका शुरू हो जाएगा ओल्ड लीव्स में, ठीक है। और क्या कर सकते हैं कि जो सीरियल क्रॉप्स होती हैं उनमें जो ओल्ड लीव्स होते हैं ना उनके ऊपर वी शेप की अगर क्लोरोसिस होगी भी तो कौन सी क्लोरोसिस होगी, वी शेप की क्लोरोसिस होती है। तो ये क्वेश्चन बन सकता है कि nitrogen की डेफिशिएंसी सबसे पहले कहाँ पे देखी जाती है, तो वो ओल्ड लीव्स पे देखी जाती है। और अगर उसके ऊपर क्लोरोसिस होती है, क्लोरोसिस nitrogen की डेफिशिएंसी के कारण होती है, तो nitrogen के कारण स्पेसिफिकली कौन सी क्लोरोसिस होती है, तो वो जो वी शेप की क्लोरोसिस होती है वो nitrogen के कारण होती है सीरियल क्रॉप्स में, ठीक है। ये दो पॉइंट्स हमें याद रखने हैं। अब हम लोग देखते हैं कि जो डेफिशिएंसी के कारण जो डिजीजेज होती हैं या डिसऑर्डर्स होते हैं वो कौन से होते हैं nitrogen के कारण। तो nitrogen के कारण बेसिकली दो डिसऑर्डर्स होते हैं। कौन कौन से होते हैं, एक होता है एक होता है स्टारवेशन इन क्रॉप्स, यहाँ पे हमने लिखा है, और दूसरा कौन सा होता है बटनिंग इन कैबेज, ठीक है। ये यहाँ पे होगा बटनिंग इन किस में होता है, कैबेज में होती है बटनिंग, ठीक है। बटनिंग इन कैबेज nitrogen की डेफिशिएंसी के कारण होती है, ठीक है। तो ये पॉइंट्स हमें याद रखने हैं। डेफिशिएंसी किसके, डेफिशिएंसी जो डिसऑर्डर्स होते हैं वो कौन कौन से होते हैं nitrogen के कारण, स्टारवेशन इन क्रॉप्स और बटनिंग इन कैबेज, ठीक है। अब हम लोग नेक्स्ट देखेंगे कि जो डेफिशिएंसी होती है, अगर सॉरी अगर टॉक्सिसिटी या बहुत एक्सेस में nitrogen प्रेजेंट हो तो क्या होता है। तो इससे दो चीज़ें होती हैं। जैसे हम एक चीज़ तो हमें सबको मालूम है कि अगर nitrogen बहुत ज़्यादा होगी तो क्या होता है कि जो लीफ होता है, लीफ का कलर जो है वो डार्क ग्रीन हो जाता है, ठीक है ना, डार्क कलर के लीव्स हो जाते हैं। और जब लीफ डार्क कलर के हो जाते हैं nitrogen की एक्सेसिटी के कारण या टॉक्सिसिटी के कारण, तो इससे क्या होता है कि जो इंसेक्ट का अटैक है वो बढ़ जाता है, है ना। तो ये क्या एक करते हैं, इसके कारण जो है वो इंसेक्ट अटैक जो है वो इंसेक्ट अटैक जो है वो इंक्रीज़ हो जाता है। तो ये पॉइंट हमें याद रखना है। नेक्स्ट क्या है कि अगर इसकी टॉक्सिसिटी हो nitrogen की तो क्या होती है, हॉलो हार्ट इन पोटैटो, जो हॉलो हार्ट डिजीज़ है पोटैटो में वो भी nitrogen की टॉक्सिसिटी के कारण होती है। और एक जो होती है hollow stem in cauliflower, hollow stem in cauliflower भी जो है ये nitrogen की टॉक्सिसिटी के कारण होती है और बोरोन की डेफिशिएंसी के कारण होती है। ये पॉइंट हमें याद रखना है कि जो हॉलो हार्ट होती है, हॉलो स्टेम, सॉरी, जो हॉलो स्टेम होती है इन कॉलीफ्लावर, तो वो किसके कारण होती है? वो बोरोन, बोरोन की डेफिशिएंसी के कारण और nitrogen की टॉक्सिसिटी के कारण ये वाली डिजीज़ होती है। कौन सी? हॉलो स्टेम इन कॉलीफ्लावर, ठीक है। ये पॉइंट भी हमें याद रखना है। तो अब हम लोग बात करते हैं mineralisation. mineralisation क्या होता है? एक चीज़ हम याद रखेंगे कि अगर इनऑर्गेनिक फॉर्म है, मतलब ऑर्गेनिक मैटर है, ठीक है, ऑर्गेनिक मैटर को जब हम लोग इनऑर्गेनिक फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं तो इस प्रोसेस को क्या कहते हैं? इस प्रोसेस को हम लोग mineralisation कहते हैं, ठीक है, mineralisation कहते हैं। और जब इनऑर्गेनिक से उसे ऑर्गेनिक फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं तो उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं इमोबिलाइजेशन, इमोबिलाइजेशन। तो ये पॉइंट हमें याद रखना है कि इनऑर्गेनिक मैटर से जब, सॉरी, जब ऑर्गेनिक मैटर से इनऑर्गेनिक में कन्वर्ट करना है तो mineralisation, और जब इनऑर्गेनिक से ऑर्गेनिक में कन्वर्ट करना है तो इमोबिलाइजेशन, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं कि जो mineralisation की प्रोसेस है वो कैसी होती है। तो यहाँ पे हम लोगों ने फ्लो चार्ट बनाया है कि जब ऑर्गेनिक मैटर होता है, ठीक है, ऑर्गेनिक मैटर का सबसे पहले हाइड्रोलाइसिस होती है ऑर्गेनिक मैटर की, ठीक है, हाइड्रोलाइसिस होती है, तो उससे क्या बनता है? उससे पॉलीपेप्टाइड्स बनते हैं। अब पॉलीपेप्टाइड से एमिनो एसिड बने तो इस प्रोसेस को क्या कहते हैं? इस प्रोसेस को कहते हैं amminification, ठीक है। अब एमिनो एसिड से जब अमोनियम बने तो इसे क्या कहते हैं? इसे ammonification कहते हैं, ठीक है। तो जब अमोनियम से, जब अमोनियम से नाइट्राइट और नाइट्राइट से नाइट्रेट बने तो इस प्रोसेस को हम लोग क्या कहते हैं? यानी कि अमोनियम से जब, अमोनियम से जब नाइट्रेट बने तो उसे हम लोग क्या कहते हैं? nitrification. और जब नाइट्रेट से नाइट्राइट बने तो उसे हम लोग क्या कहते हैं? उसे हम लोग कहते हैं डीनाइट्रिफिकेशन, है ना। तो अब हमें इसमें पॉइंट्स जो है वो याद कौन-कौन से रखने हैं? हमें ये याद रखना है कि जब अमोनियम से नाइट्रेट बनता है, है ना, तो क्या होता है? इस पे दो, हमें यहाँ पे दो बैक्टीरियाज की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। वो कौन-कौन से बैक्टीरिया होते हैं? तो जो सबसे पहला बैक्टीरिया होता है कि जब अमोनियम से नाइट्रेट में कन्वर्ट होते हैं, कलर चेंज किया था हमने, अब ठीक है, जब अमोनिया से नाइट्रेट बनता है, नाइट्राइट बनता है सॉरी, तो नाइट्राइट जो यहाँ पे बैक्टीरिया यूज़ होता है वो कौन सा बैक्टीरिया और रिस्पॉन्सिबल होता है? वो रिस्पॉन्सिबल होता है nitrosomonas, ठीक है। nitrosomonas बैक्टीरिया जो है वो रिस्पॉन्सिबल होता है अमोनिया से नाइट्राइट की फॉर्मेशन के लिए। और जब नाइट्राइट से नाइट्रेट बनता है तो जो बैक्टीरिया यहाँ पे यूज़ होता है, रिस्पॉन्सिबल होता है सॉरी, वो कौन सा होता है? nitrobactor, nitrobactor, ठीक है, ये बैक्टीरिया रिस्पॉन्सिबल होता है। तो ये दो बैक्टीरिया हमें याद रखने हैं। जब अमोनिया से, जब अमोनिया से नाइट्राइट बनता है तो वहाँ पे nitrosomonas, और जब नाइट्राइट से नाइट्रेट बनता है तो nitrobactor, ठीक है। ये दो बैक्टीरियाज जो रिस्पॉन्सिबल होते हैं। इन दोनों बैक्टीरियाज को मिला के हम लोग क्या कहते हैं? इन दोनों बैक्टीरियाज को, बैक्टीरियाज को हम लोग क्या कहते हैं? नाइट्रो nitrobacter, nitro बैक्टीरियाज, ठीक है। इन दोनों को बैक्टीरियाज को हम लोग क्या कहते हैं, nitrobactoria. ओके, यहाँ तक हमारी बात क्लियर हो गई। अब हम लोग और क्या बात याद रखेंगे, और चीज़ ये याद रखेंगे कि जो nitrogen, जो nitrification की प्रोसेस है, है ना, तो nitrification के लिए जो ऑप्टिमम टेम्परेचर चाहिए, यहाँ पे हम लोग एक बार लिखते हैं nitrification, ठीक है। तो nitrification के लिए जो ऑप्टिमम टेम्परेचर चाहिए होता है वो कितना होता है, ऑप्टिमम टेम्परेचर होता है थर्टी से थर्टी फाइव डिग्री तक, ठीक है। और जो पीएच होता है, पीएच कितना रिक्वायर होता है, सिक्स पॉइंट फाइव से सेवन पॉइंट फाइव तक, इतना इसके लिए पीएच चाहिए होता है, ठीक है, इस प्रोसेस के लिए। और अगर हम लोग डीनाइट्रिफिकेशन की बात करें, ये तो हमारी होगी पूरी nitrification की कि कौन-कौन सा बैक्टीरिया चाहिए होता है और कौन कितना टेम्परेचर और पीएच चाहिए होता है। अब हम लोग अगर बात करें डीनाइट्रिफिकेशन की, तो डीनाइट्रिफिकेशन में क्या होता है, डीनाइट्रिफिकेशन का मतलब क्या होता है, सबसे पहले तो जब नाइट्रेट से नाइट्राइट में कन्वर्ट करते हैं हम लोग, तो वो होती है डीनाइट्रिफिकेशन, है ना। तो अब हम लोग यहाँ पे लिखते हैं कि डीनाइट्रिफिकेशन के लिए, डीनाइट्रिफिकेशन के लिए सबसे पहले तो जो बैक्टीरिया रिस्पॉन्सिबल होता है वो कौन सा होता है, बैक्टीरिया रिस्पॉन्सिबल होता है बैसिलस या फिर स्यूडोमोनास, ठीक है। दो बैक्टीरियाज होते हैं, एक होता है बैसिलस या फिर स्यूडोमोनास बैक्टीरिया। ये दो बैक्टीरियाज होते हैं जो कि रिस्पॉन्सिबल होते हैं या फिर जिनकी प्रेजेंस के कारण जो है डीनाइट्रिफिकेशन होती है, ठीक है। तो ये हमें पता ही है कि ये दोनों बैक्टीरियाज जो है ये कब अपना काम करते हैं, जब ऑक्सीजन की एब्सेंस हो, ठीक है, यानी कि एनारोबिक, ठीक है। जब ऑक्सीजन की एब्सेंस हो एनारोबिक कंडीशंस में ये दोनों बैक्टीरिया जो है क्या करते हैं, डीनाइट्रिफिकेशन की प्रोसेस को अंजाम देते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें हमें एमोनिफिक mineralisation की प्रोसेस में याद रखनी है, ठीक है। तो अब हम लोग और एक चीज़ पढ़ते हैं कि जो पहली बार पहला पॉइंट हम लोग देखते हैं कि जो डीनाइट्रिफिकेशन की प्रोसेस होती है, डी नाइट्री डीनाइट्रिफिकेशन है ना, तो डीनाइट्रिफिकेशन मोस्टली कहाँ होती है, डीनाइट्रिफिकेशन जो है वो पैडी के फील्ड में हो सकती है, ठीक है। पैडी में जो मोस्टली डीनाइट्रिफिकेशन है वो अकर होती है, क्योंकि डीनाइट्रिफिकेशन जो वाटर लॉक्ड कंडीशंस में होती है ना, तो जो वाटर लॉक्ड कंडीशंस होती है वो कौन सी क्रॉप के लिए ज़रूरी होती है, तो वो पैडी के लिए ज़रूरी होती है। तो डीनाइट्रिफिकेशन वाटर लॉक्ड कंडीशंस में होती है और कौन सी क्रॉप में होती है, पैडी, ठीक है। तो ये हमें पॉइंट याद रखना है। अब हम लोग बात कर सकते हैं कि जो ऑप्टिमम सी एन रेशियो होता है mineralisation के लिए वो कितना होता है। तो जो ऑप्टिमम यानी कि जो नेट mineralisation के लिए सी एन रेशियो होता है वो कितना होता है, वो ट्वेंटी रेशियो वन होता है या फिर लेस देन ट्वेंटी रेशियो वन होता है। ये जो है एक नेट mineralisation के लिए सी एन रेशियो होता है। अब अब एक चीज़ मैं आपको और बताती हूँ कि यहाँ पे हम लोग, जैसे हम लोगों ने बात की सी एन रेशियो की, तो सी एन रेशियो कितना होता है, ट्वेंटी रेशियो वन, है ना। तो जो सी एन रेशियो होता है ना, तो एक चीज़ हम याद रखेंगे हमेशा कि जो पल्स क्रॉप्स होती है ना, उनका सी एन रेशियो कितना होता है, ट्वेंटी या फिर थर्टी रेशियो वन, है ना। ये होता है पल्स क्रॉप का सी एन रेशियो। और सीरियल्स का सी एन रेशियो क्या होता है, एट्टी या फिर हंड्रेड रेशियो वन। तो इसका मतलब क्या होता है कि जो पल्स क्रॉप्स होती हैं उनका सी एन रेशियो जो है वो कम होता है एज़ कंपेयर टू सीरियल। तो जो पल्स क्रॉप्स होती है वो वेल डिकम्पोज हो जाती है और अर्ली डिकम्पोज हो जाती है देन सीरियल, है ना। सीरियल क्रॉप्स को डिकम्पोज होने में बहुत टाइम लगता है क्योंकि उनका सी एन रेशियो ज़्यादा होता है, और जो पल्स क्रॉप्स होती हैं उन्हें डिकम्पोज होने में कम टाइम लगता है क्योंकि उनका जो सी एन रेशियो वो कम होता है, है ना। तो ये एक हम लोग बात करते हैं कि सी एन रेशियो क्यों ज़रूरी होता है, ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं assimilation की। तो सबसे पहले तो हम लोग assimilation की डेफिनेशन समझते हैं। तो जैसे हम लोगों ने देखा कि जो प्लांट है वो nitrogen को ले तो लिया उसने nitrogen को नाइट्रेट की फॉर्म में, कहाँ से, रूट से, है ना। अब नाइट्रेट को वो एमिनो एसिड की फॉर्म में कन्वर्ट करेगा। क्यों एमिनो एसिड की फॉर्म में कन्वर्ट करेगा? और वो जो है उसे लीफ इस्तेमाल करेंगे, है ना, लीव्स में जाएगा तो वो अपना कार्यक्रम आगे करेगा। तो जो ये कन्वर्जन हो रहा है nitrogen से एमिनो एसिड में, इसी प्रोसेस को हम लोग क्या कहते हैं, assimilation, ठीक है। assimilation का मतलब हो गया कि conversion of nitrate to amino acid, ताकि जो है वो प्लांट उसे लीव्स में ले जाके इस्तेमाल कर सके। तो इसी प्रोसेस को हम लोग assimilation कहते हैं। अब assimilation को हम लोग आगे पढ़ते हैं कि ये यहाँ पे जो ये फ्लो चार्ट बनाया है हमने, तो इससे हम लोग एक बार कंप्लीट करते हैं। तो जब नाइट्रेट से नाइट्राइट बनता है तो यहाँ पे जो रिस्पॉन्सिबल एंजाइम होता है वो कौन सा होता है, नाइट्रेट रिडक्टेज, ठीक है। ये हमें याद रखने, एंजाइम्स हमें स्पेशली याद रखने। तो जब नाइट्रेट से नाइट्राइट, हाँ नाइट्रेट से जब नाइट्राइट बनता है तो कौन सा एंजाइम होता है, नाइट्रेट रिडक्टेज। और जब नाइट्राइट से नाइट, जब नाइट्राइट से अमोनिया बनता है तो कौन सा रिस्पॉन्सिबल होता है एंजाइम, नाइट्राइट रिडक्टेज, रिडक्टेज, ठीक है। और जब उसके बाद क्या होता है, अमोनिया से एमिनो एसिड बन जाता है, ठीक है। तो और हमें क्या करना है याद कि जो ये वाली प्रोसेस होती है नाइट्रेट से नाइट्राइट बनता है, तो वो प्रोसेस कहाँ होती है, ये प्रोसेस होती है साइटोप्लाज्म में, ठीक है। और जब नाइट्राइट से अमोनियम बनता, अमोनिया बनता है तो ये प्रोसेस कहाँ होती है, ये प्रोसेस होती है क्लोरोप्लास्ट में, ठीक है। तो ये पॉइंट्स हमें याद रखना है। तो जैसे मैंने बोला कि प्लांट जो है वो नाइट्रेट को रूट से लेता है, है ना, तो नाइट्रेट से नाइट्राइट बनेगी तो ये प्रोसेस कहाँ होगी, ये प्रोसेस होगी रूट्स में। और उसके बाद जो नाइट्रेट से अमोनिया बनेगा और एमिनो एसिड की प्रोसेस होगी, ये कहाँ पे होगी, ये होगी लीव्स में, ठीक है। तो ये हमें पॉइंट्स याद रखने, क्या क्या याद रखने एक बार फिर से हम लोग पढ़ लेते हैं।
कि जब नाइट्रेट से नाइट्राइट बनेगा, जब नाइट्रेट से नाइट्राइट बनेगा तो इसके लिए एंजाइम रिस्पॉन्सिबल क्या होगा, नाइट्रेट रिडक्टेस। जब नाइट्राइट से अमोनिया बनेगा तो एंजाइम कौन सा रिस्पॉन्सिबल होगा, नाइट्राइट रिडक्टेस। तो जो ये प्रोसेस होगी ये कहाँ पे होगी, ये होगी साइटोप्लाज्म में या रूट्स में। और ये जो प्रोसेस है ये कहाँ पे होगी, ये होगी लीव्स में, ठीक है, क्लोरोप्लास्ट में होगी और लीव्स में होगी, मतलब लीव्स के क्लोरोप्लास्ट में ये वाली प्रोसेस होगी। तो ये पॉइंट्स हमें assimilation के याद रखने हैं। तो ये थी हमारी assimilation की प्रोसेस। तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही, जिसमें आज हमने पढ़ा nitrogen की डेफिशिएंसी के बारे में पढ़ा, उसके डेफि-, अ, उसके जो सिम्टम्स होते हैं, टॉक्सिसिटी से क्या होता है, mineralisation, assimilation, ये सारी प्रोसेसेस हमने पढ़ी। तो होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। If you like my video then please like, share and subscribe to my channel. Thank you.